दोस्तों, क्या आप अपने Google के अंदर जब आप safe search setting को बंद करना चाहते हैं तो वहां पर आपको ब्लर, filter और ऑफ बटन का विकल्प नहीं आता है, ताकि आप अपने सेफ सर्च को बंद कर सकें। तो आखिरकार कैसे करना है, जैसे कि हम आपको यहाँ पर दिखाते हैं। यहाँ से हम आ जाते हैं बैक। बैक आने के बाद Google को ओपन करते हैं। Google को ओपन करने के बाद यहाँ पर अपने प्रोफाइल पर हम क्लिक करते हैं। प्रोफाइल पर क्लिक करने के बाद सेफ सर्च का एक ऑप्शन मिलता है, सेफ सर्च, और आप इस पर क्लिक करते हैं। जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलते हैं। एक ऑप्शन मिल जाता है आपको ब्लर का, एक ऑप्शन मिलता है filter का और एक ऑप्शन मिलता है ऑफ करने का। और वो ऑप्शन आपका यहाँ पर नहीं खुल रहा है, तो आखिरकार इस प्रॉब्लम को कैसे फिक्स करना है, इसे कैसे सही करना है, तो यहाँ से आ जाइएगा बैक। बैक आने के बाद अपने रिसेंट बार से सारा कुछ हटा देना है। हटाने के बाद मोबाइल की सेटिंग को ओपन करना है। जैसे आप मोबाइल की सेटिंग को ओपन करेंगे, इस तरीके से आपके मोबाइल की सेटिंग ओपन हो जाएगी। ओपन होने के बाद यहाँ पर आपको सर्च बार पर क्लिक करना है और यहाँ पर आपको सर्च करना होगा डी एन एस। तो यहाँ पर टाइप करेंगे डी एन और उसके बाद एस। जैसे आप टाइप करेंगे तो आपके सामने एक सेटिंग निकल कर आ जाएगी प्राइवेट डी एन एस। तो यहाँ पर आपको प्राइवेट डी एन एस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका देखने को मिलेगा प्राइवेट डी एन एस, यानी कि आपका प्राइवेट डी एन एस कोई सेट है पहले से, तो इसे आपको हटाना होगा। इसे हटाने के लिए आपको सिर्फ ऑटोमेटिक पर क्लिक करना है। जो भी आपके मोबाइल में कोई भी डी एन एस होगा वो ऑटोमेटिक पकड़ लेगा, ऑटोमेटिक कनेक्ट हो जाएगा। कोई आपका प्राइवेट डी एन एस कनेक्ट ना हो तो आपको यहाँ पर ऑटोमेटिक पर क्लिक करना है। उसके बाद बैक आ जाना है। बस इतना काम करना है, यहाँ से बैक आना है, रिसेंट बार से हटा देना है सारे ऐप्स। अपने मोबाइल को एक बार अपने मोबाइल को एक बार अपना रीस्टार्ट कर लेना है, यानी कि स्विच ऑफ करके फिर से चालू कर लेना है। उसके बाद जाएंगे अपने मोबाइल के Google में। Google में जाने के बाद अब आपको यहाँ पर अपने प्रोफाइल पर क्लिक करना है। प्रोफाइल पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको थोड़ा सा नीचे आना है और safe search setting पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आपके सामने डायरेक्ट तीनों ऑप्शन निकल कर आ जाएंगे, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। एक आ चुका है filter, एक आ चुका है ब्लर और एक आ चुका है ऑफ करने का। लेकिन अगर आपका इतना भी करने से नहीं आता है तो आप यहाँ से आ जाइएगा बैक। बैक आने के बाद जाना है ब्राउजर में। ब्राउजर में जाने के बाद यहाँ पर आपको मिलेगा थ्री डॉट और आपको इस पर क्लिक करना है, सेटिंग पर क्लिक करना है, थोड़ा सा नीचे आना है और यहाँ पर मिल जाएगा आपको एक सेटिंग का ऑप्शन, यानी कि प्राइवेसी का, और आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर दो ऑप्शन मिलेंगे, एक मिल जाएगा आपको यहाँ पर, एक मिलेगा ब्राउजिंग का, यहाँ पर मिल जाएगा सेफ ब्राउजर, आपको इस पर क्लिक करना है और थर्ड ऑप्शन चूज कर लेना है नो प्रोटेक्शन का। उसके बाद नीचे आना है तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा डीएनएस का, तो आपको इस पर आना है और यहाँ से आपको इसे बंद कर देना है। तो बस इतना काम करते ही आपके मोबाइल में, आपके Google पर वो सेटिंग आपको मिल जाएगा।
तो इस तरीके से इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं जो आपके सामने पहले आ रही थी कि आपका ब्लर filter ऑफ करने का ऑप्शन ही नहीं आ रहा था Google पर। और हाँ, अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो यार लाइक करिएगा, चैनल पर पहली बार आए हो तो यार प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करके इस चैनल के साथ जुड़ जाइएगा। वीडियो पूरा देखने के लिए हमारी तरफ से आपको बहुत बहुत धन्यवाद।